आज हम आपको एक ऐसे प्लांट से मिलवा रहे हैं जो सौ साल तक फिर सकता है अगर उसको मन्चाई स्वाइल और वैदर मिल जाए तो यह हमारा साइक्लमन का प्लांट यह एक्जॉटिक प्लांट है इसके कीमत भी ज्यादा है और इसके उसके देखवाल भी सकता है सक्थ से मतलब यह नहीं है कि बहुत ज्यादा परिशानी वाली बात आप इसको शेड मेर रखं़ें डारेट संलाइट में न रखं़ें यह शेडी प्लांट है और डारेट संलाइट इसको कर नहीं पढ़ना चाहिए अगर डारेट संलाइट लिए होकर गिरने लगेंगे और यह जाड़ों का पिलांट है यह जन्वरी फरवरी कि जिसंबर से लेके जन्वरी और फरवरी में खिलता है इसके बाद ये। दोलमेंजी की पीरेट पर चलाय पर है इसमें बहुत से कलर होते हैं और मैंने इसकी की रिपॉर्टिंग की एक डब्ब है इसके अंदर पर दिए है ताकि इसको पानी की प्राब्लम ना हो एलास्टिक के पॉर्ट में इसा कोई मसला नहीं होता और इसको मैंने थोड़ा ऊचा तो चा करके यह लगा तरुकिक है ताकर पानी इसके जड़ों में ना ठहर ना भला बह जाए और इसका, पानी बिलकुम साथ है आप दे सकते हैं मिलकुल शेलो पार्ट है और इस एलो पार्ट में यह मैंने इसकी सॉाहिल में राइस हस्क, वर्मि कमपोस् एंड रुम की ख़ली मिलाई है, यह इसके निए काफी है और यह अभी एक महीना और अच्छी फिलावरिंग करेगा लेकिन इसको गर्मियों में अगर हम बचायाना चाहते हैं तो हम इसको जहां गर्मी पड़ती है वहाँ पर इसके बल्ब को जब इसका मौसम खतम हो जाए तो इसके बल को निकालके हम ठंडी और पूल जगा पर रख देंगे ऐसे ही इस गमले को इस पॉट को उठाके ऐसी जगा रख देंगे जहां पर ठंड़क हो दूप नाती हो और पेड़ों के नीचे ठंड़क इसको मिलती रहे और कभी-कभी पा है लेकिन ज्यादा पानी नहीं देंगे एक अद महीने में हम इसको एक बार पानी देंगे गर्मियों में और फिर जब नया मौसम आएगा जाड़ेगा तब आपको यह तैयार मिलेगा फ्लावरिंग करने के लिए बहुत ही खुफूरत प्लाइंट है और आप इसके बहुत पस इसको समाल कर रखने की बात है कि इसको गर्मियों में हम कैसे समालते हैं और जहां पर जाड़ा पड़ता है वहां तो यह लगातार फिलावरिंग करता ही रहता है बस पानी जादे नहीं मिलना चाहिए तो गाइस यह है आज की वीडियो साइक्लमेंट जो सौ साल तक चल कुप सोती देखके मैंने इसको खरीद लिया उमीद है आज के वीडियो आपको पसनाया होगा मेरे लिए को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें अल्लाहाफिज हमारे अकल से लाइट नहीं है इसलिए जनरेटर चल रहे हैं प्ली सौरी आवास के लिए डिस्टर